हेलो नमस्कार साथियों। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि आपके सामने पेपर वन का SANSKRIT का पेपर है अभी आपके सामने। जिन बच्चों ने ऑप्शन पेपर में SANSKRIT चूज किया था, है ना, तो उनके हम अभी आपको तीस क्वेश्चंस के पूरे करेक्ट आंसर्स करवाने वाले हैं। तो तीस में से किसके कितने सही हैं ये आप हमको ज़रूर बताइएगा। बाकी आपका इंग्लिश जिन बच्चों ने लिया था इंग्लिश का, उसके बाद में सीडीपी का, मैथ्स का, ईवीएस का, सारे प्लेलिस्ट आपके इसी चैनल पर अवेलेबल है। फटाफट से जाइए और अपने आंसर्स चेक करिए। आंसर्स चेक करने के बाद में एक काम ज़रूर करिएगा, कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताना है आपको कि तीस में से किसके कितने सही हैं, ठीक है। सो आइए शुरू करते हैं। आपका आज का पहला क्वेश्चन क्या है, अट प्रत्याहार के वर्ण है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। कारक में यदि प्रकृति है क्र, तो प्रत्यय क्या होगा आपका, तो ऑप्शन ए एकदम सही हो जाएगा। हम सिर्फ आपको क्वेश्चन और करेक्ट आंसर बनाएँगे जिसमें फटाफट से आप मैच करके मेरे को बता दीजिएगा। बाकी आपके सुपर टेट के लिए बहुत बहुत सारा ऑल द बेस्ट, और आशा ही नहीं है तो विश्वास है कि यूपी टेट में भी आप अच्छा स्कोर करके आए होंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री क्या है आपका, अव्ययी भाव समास का उदाहरण है आपका। तो क्या उदाहरण है, ऑप्शन बी एकदम सही हो जाएगा, अरिहरि। इसी के बाद में क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है आपका, निम्न में से कौन चतुर्विशति सहस्त्र संहिता के नाम से ख्यात है। तो ये आपका क्या है यहाँ पे, ऑप्शन सी रामायण एकदम सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव है, इनमें से कौन संयुक्त व्यंजन है। तो संयुक्त व्यंजन की यदि बात की जाए तो आपका ज्ञा, जा और इया से मिलकर के जो बना है। हम्म, उसके बाद में देखिए उन्यासी की SANSKRIT संख्या नहीं है पूछा गया है, क्वेश्चन में नहीं है पूछा गया है, विशेष ध्यान दीजिएगा। तो एकोन सप्तति दिन भर में पाठ पढ़ डाला, इस वाक्य का अनुवाद क्या होगा ये पूछा गया था। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दिने पाठा पठति। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट बताइए फटाफट से कि आपने क्या मार्क किया था। देखिए उपकृष्णम में कौन सा समास है पूछा गया था, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन ए एकदम सही हो जाएगा, अव्ययी भाव समास। इसी के बाद में चलेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन की तरफ, बत्तीस संख्या के लिए SANSKRIT शब्द क्या होगा, तो यहाँ पर आपको होगा द्वित्रिंशत। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का एक का आपका कि पति शब्द का सप्तमी एक वचन रूप क्या होगा, तो पति शब्द का सप्तमी एक वचन रूप होगा आपको ऑप्शन ए पत्यो। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है, शिशु मोदकाय रोदिति उदाहरण है। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन का आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू उच्च है, उदाहरण किसका है, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री है आपका, ऊष्म वर्णों का बोधक प्रत्याहार है। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी शल। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर क्या है आपका? तो पठानी रूप है, पठानी क्या है? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पठ धातु लोट लकार उत्तम पुरुष एक वचन। फिर क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव आपसे पूछा गया है किक्षा मिलकर बना हुआ है तोक्षा किससे मिल करके बना हुआ है? ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, ऑप्शन सी एकदम सही हो जाएगा। सो यहाँ पर आप अपने पंद्रह क्वेश्चन पूरे कंप्लीट कर चुके हैं, यानी फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन आप संस्कृत के चेक कर चुके हैं। सो फटाफट से अब very very all the best आपको आगे के फिफ्टींथ क्वेश्चन के लिए। लेकिन उससे पहले आप एक काम कर दीजिए, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। यदि अभी तक आपने अपने दोस्तों को शेयर नहीं किया है जो आपके साथ में यूपीटेट का एग्जाम देने गए थे, तो उन तक ये वीडियो जरूर साझा कर दीजिए। लेकिन बिना लाइक किए नहीं आप कुछ करेंगे, है ना। और उसके बाद में कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करना है आपको कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए थे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स बताइए फटाफट से, संस्कृत साहित्य में किस कवि की रचना को विद्वय दोषधम कहा गया है, है ना। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्री हर्ष। इसके बाद में चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए ये ना पूरा आपको एक गद्यांश दिया हुआ है, सो हम लोग गद्यांश को ना पढ़ करके सीधे आंसर करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन क्या है आपका, इसको देखेंगे आप। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका शिव पदस्य अन्यार्थ कहा। तो यहाँ पर मतलब उनको और क्या कहा गया था, तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा श्रगाला। गद्य खंडे क्या प्रश्न पूछते हैं, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कयो संलापा सर्वेषां मंगलकाय भवतु। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लक्ष्मी पार्वत्यो। उसके बाद में इनमें से कौन प्रत्याहार नहीं है पूछा गया है, है ना। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ला। बाह्य प्रश्नों की संख्या है, तो यहाँ पर हो जाएगा ग्यारह। और उसके बाद में प्रश्न संख्या बयासी मनोरथा उदाहरण है, तो मनोरथा आप में कौन सी संधि है ये पूछा गया था, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका विसर्ग संधि एकदम सही, है ना। इसके बाद में चलेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एटी थ्री की तरफ। दान के कर्म के द्वारा कर्ता को संतुष्ट करने वाला संप्रदान कारक का सूत्र क्या है पूछा गया था, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी एकदम सही, कर्मणा, जो भी पूरा आप देख लीजिएगा। उसके बाद में 84 क्या है, अंतस्थ वर्ण पूछे गए थे, तो जो आपके ये यण वर्ण होते हैं ना, ला या व रा ला, तो यही आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है। इसी के साथ में चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 85 <coughs> क्या है, अनुवाद पूछा गया था आपसे कि मुझे संस्कृत अच्छी लगती है, तो यहाँ पर इसका संस्कृत में अनुवाद क्या होगा, तो महासंस्कृतम रोचते एकदम सही हो जाएगा। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 86 क्या है, मैं ऐसा मानता हूँ, इसका अनुवाद क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 86, तो यहाँ पर हो जाएगा अहम एवं मान्य। इसके बाद में देखिए क्वेश्चन नंबर 87 क्या है आपका कि मैं बाजार जाता हूँ का संस्कृत में कर्मवाच्य क्या होगा, ये पूछा गया था आपसे। तो देखिए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मया आपणम गम्यते। ठीक, बस तीन क्वेश्चन शेष और फिंगर क्रॉस करिए एकदम। इन तीन क्वेश्चंस के आंसर बताने से पहले मैं आपसे चाहूंगी कि एक बार आप वीडियो को फटाफट से जल्दी से लाइक कर दीजिए, जल्दी से फटाक से, और बिना कमेंट में स्कोर किए आप नहीं जाएंगे। मेरे को जानना है कि आपके इन तीन तीस प्रश्नों में से कितने सही हुए हैं। ठीक है, तो, तो क्वेश्चन नंबर 88 का आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए कि पच धातु का कृत प्रत्यय लगाकर रूप बनेगा, क्या रूप बनेगा तो ये बताइए मेरे को। तो यहाँ पर होगा आपका ऑप्शन बी एकदम पक्का एकदम सही हो जाएगा। उसके अंदर पंचनवती संख्या है तो इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन बी 95। इसी के बाद में क्वेश्चन नंबर 90 देखिए, अव्यय शब्द समूह है तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सर्वत्र, अधुना और ऊपरी। तो यानी कि ये हो गए आपके कंप्लीट पूरे 30 संस्कृत के भी क्वेश्चंस फाइनली। तो संस्कृत में आपका स्कोर क्या रहा, सीडीपी में आपका स्कोर क्या रहा। हम्म, पहले तो संस्कृत वाला आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट कर देंगे, और उसके बाद में सीडीपी और ईवीएस, और जिन बच्चों ने इंग्लिश लिया था वो इंग्लिश, जिन्होंने संस्कृत लिया था संस्कृत की आंसर की अवेलेबल है, साथ में मैथ्स की भी आंसर की अवेलेबल है। हम्म, तो और उसके बाद में आपको इन सब की आंसर की से आ, आ, हिंदी भी अवेलेबल है आपकी, है ना। तो ये सारे सब्जेक्ट्स आपको चेक करके मेरे को सबके सब बताएंगे कि किसके कितने आंसर्स सही हुए हैं। और सारे वीडियोस में आपको कमेंट करना है कि कौन से सब्जेक्ट में आपने कितना स्कोर गेन किया है, मतलब ये मेरे को जानना है कि सब्जेक्ट वाइज आपने कितना स्कोर किया है, है ना। तो इससे ये पता चलेगा कि कौन सा पेपर टफ था, कौन सा ईजी था। तो ये थे आपके पेपर वन के सारे सब्जेक्ट्स के आंसर की, और आशा ही नहीं अपितु विश्वास है कि आप लोगों ने बहुत अच्छा स्कोर किया होगा। इसी के साथ में सुपर टेट की तैयारी करना शुरू कर दीजिए अभी से ही, और बहुत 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 सारा आपको ऑल the best आगे सुपर टेट के लिए, है ना। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। साथ में हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या आप सर्च कर सकते हैं M A N I S H A C A D E M Y, और वहाँ पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, सो यहीं से करेंगे अपने वीडियो के एंड। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, meet up with you in next video.